Hello Guys, तो सभी को जय हिंद। तो UP Police की तैयारी का आज हमारा इक्कीसवां दिन, तो फाइनली हमने अपना 20 दिन कंप्लीट कर लिया है। तो आज है 18 मार्च। तो आज का जो हमारा पर्यायवाची है वो है कपड़ा। तो कपड़ा का वस्त्र, वसन, पट, चीर, अंबर, दुकुल, परिधान। तो ये कपड़ा का पर्यायवाची है, आपको अपने कॉपी में नोट कर लेना है। और आपको इसका और पर्यायवाची मिलता है तो आप लोग कमेंट करके प्लीज़ बता दीजिएगा और इसे नोट कर लीजिएगा। और इसे आज अच्छे से आपको याद करना है। याद कैसे करना है, इसे बार बार लिख के अपने दिमाग में बोलना है, तब तक बोलना है जब तक आप इसे आँख बंद करके खुद से पूरा बोल ना लें। तो ये ऐसे करके आपको ये याद हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद केवल रिवीजन करेंगे तो ये अपने आप आपके दिमाग में चलता रहेगा। तो एक चीज़ हम इसमें और एक्स्ट्रा ऐड करने वाले हैं, एक तो स्टैटिक हम करेंगे और दूसरा एक और चीज़ ऐड करेंगे जो कि बहुत अच्छा रहेगा। तो अभी उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं, आप में से कुछ लोगों की शिकायत है तो यार जो मैं ये Target देता हूँ मैं खुद इससे ज़्यादा कुछ नहीं करता। ये जो मैं Target देता हूँ, ईमानदारी सरस्वती माता है सामने, झूठ नहीं बोलूँगा। जो मैं Target देता हूँ मैं खुद वही कम वही करता हूँ और कुछ भी एक्स्ट्रा मैं खुद नहीं करता। मतलब मैं वो कोई ऐसी चीज़ आपको नहीं बता सकता जो मैं खुद नहीं करता। जो मैं फॉलो करता हूँ, जो मुझे अच्छा लगता है, मैं बस वो आप लोगों को बता देता हूँ। बाकी ये आप लोगों की मर्जी है, आप लोग इतने इतने समझदार तो हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। मैं बस एक अपना आइडिया रखता हूँ कि ये ये चीज़ करने से अच्छा हो जाएगा। बाकी मैं कोई एक चीज़ भी अपना एक्स्ट्रा नहीं करता, ना तो मैंने कोई क्लास ली है ना कुछ। मैं जो करता हूँ फ्री में करता हूँ और यूट्यूब से करता हूँ। जो जो मैं बताता हूँ सब कुछ वहीं से करता हूँ। मैंने मानसिक अभिरुचि आपको बताई कि मैंने रवि तिवारी सर से की, मैप की क्लास और जीके की क्लास मैं कहाँ से लेता हूँ, यूपी जीके मैं कहाँ से लेता हूँ, हिंदी कैसे पढ़ता हूँ, मैथ कहाँ कैसे पढ़ा है, ये सारी चीज़ें मैंने ए टू जेड एकदम सही सही बताई है। कुछ भी ऐसा नहीं बताया है जो मैं खुद नहीं करता और आपको बता रहा हूँ। तो मैं ऐसा कभी ज़िंदगी में नहीं कर सकता कि जो मैं खुद ना करूँ और मैं दूसरों को सजेस्ट करूँ। तो भाई प्लीज़ इस पर आप कमेंट मत करना कि तुम कुछ करते हो और बताते कुछ हो, लेकिन भाई ईमानदारी जो मैं यहाँ पे बताता हूँ वही मैं फॉलो करता हूँ। चलिए देख लेते हैं कि आज का हमारा Target क्या है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, कैलकुलेशन 20 मिनट, जिसमें हम एक से लेकर इक्कीस तक वर्ग लिखेंगे और एक से लेकर इक्कीस तक घन लिखेंगे। ये आपको घन और वर्ग केवल लिखना है, अपने आप याद हो जाएगा। अगर आप डेली अपने रब पे इसे लिखेंगे तो अपने आप ये याद हो जाएगा ऑटोमेटिक। और इसे याद करना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये हमारा कैलकुलेशन में बहुत मदद करता है। उसके बाद आपको 10 जोड़ 10 गुणा 10 भाग 10 घटाना करना करना है। ये करी किया करिए यार, ये बहुत फ़ायदेमंद है। जिनकी भी रीजनिंग मैथ ये सारी चीज़ें कमज़ोर हैं, इनसे अच्छे से अपने आप मजबूत हो जाएंगी। कोई भी चीज़ होता है धीरे धीरे होता है, कहा भी जाता है कि बूंद बूंद से तालाब भरता है। तो ये चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें हम करते करते बहुत बड़ी चीज़ें हो जाती हैं। उसके बाद हम हिंदी में क्या करेंगे, तो हिंदी में हमने इससे पहले लिंग कर लिया है, संज्ञा सर्वनाम कर लिया है। आज हम वचन करेंगे, ये भी एक छोटा सा टॉपिक है। तो आपको वचन के बारे में अच्छे से पढ़ना है, एक वचन बहुवचन, उसके थ्योरी कैसे बनते हैं, ये सब चीज़ें आपको पढ़नी है। उसके बाद आ जाते हैं हम हिंदी में। आपको अब विलोम, मुहावरे, लोकोक्तियाँ हमने बहुत ज़्यादा कर ली है, लगभग तीन चार सौ कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, तीस वर्तनी।
तो आपके बुक, आपके पास कोई भी बुक होगी तो उसमें तीस वर्तनी दिया होगा, जो प्रीवियस ईयर में पूछा जाता है वर्तनी दिया होगा, जैसे शुद्ध अशुद्ध शब्द दिया होते हैं। तो आपको केवल शुद्ध शब्द लिख के प्रैक्टिस करना है। तीस शब्द आपको लिखना है रब पे और उसे प्रैक्टिस करना है। इसमें आपका ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सात मिनट जाएगा। तो आपको वर्तनी अपना देखना है, क्योंकि ये पूछा जाता है और ये बहुत ज़रूरी है। तो आपको तीस शब्द लिखना है वर्तनी के। और उसके बाद आपको हिंदी में क्या करना है, पांच समश्रुत भिन्नार्थक शब्द याद करना है। इसी को हम ऐड कर रहे हैं एक्स्ट्रा। तो मैं बताता हूँ कौन कौन से पांच शब्द आपको याद करने हैं, ये पूछा जाता है एग्जाम में। तो एक हो गया अली अली, एक अली का अर्थ होता है भौरा, एक अली का अर्थ होता है सखी। एक होता है सकल सकल, तो छोटा सा वाला का अर्थ होता है संपूर्ण और एक का होता है अंश। एक होता है चीर और चीर, पुराना और कपड़ा। एक होता है यदा कदा, यदा का मतलब जब, कदा का मतलब कब। एक होता है नियत और एक होता है नियत, तो इसका एक का अर्थ होता है निश्चित, एक का अर्थ होता है इरादा। तो ये पांच है समश्रुत भिन्नार्थक शब्द। आपको इसको अपने कॉपी में कहीं नोट कर लेना है, हम रोज़ ऐसे ही पाँच पाँच करके याद करेंगे। तो ये आपको अच्छे से याद करना है। फिर हम आ जाते हैं जीके और जीएस में। तो आपको मैप का क्लास नंबर सिक्स लेना है। ये जो मैप की क्लास है ये हर एग्जाम में काम आएगा। अगर आरपीएफ का आप लोगों में से कोई भरेगा तो आरपीएफ में भी मुझे लगता है तीन से चार सवाल मैप से आराम से आ जाएंगे। उसके बाद संविधान का क्लास नंबर सत्रह लेंगे, जिसमें हम अनुच्छेद बत्तीस के आगे पढ़ेंगे। उसके बाद इतिहास में क्लास नंबर सोलह लेंगे, जिसमें हम बौद्ध धर्म की बात पढ़ेंगे। उसके बाद यूपी जीके का क्लास नंबर दस आपको लेना है। फिर हम आ जाते हैं मैथ में। तो मैथ में आपको बीस प्रश्न लगाने हैं प्रॉफिट एंड लॉस के, और अपनी मैथ की क्लास करनी है जहाँ से आप कर रहे हैं। उसके बाद रीजनिंग में हम क्या करेंगे, एसएससी के प्रीवियस ईयर के दो सेट लगाएंगे। और उसके बाद Target विद अंकित पे पीके सर रीजनिंग की क्लास करा रहे हैं, उसे आपको कवर करनी है। अगर आप कहीं और से कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर कहीं से नहीं कर रहे हैं तो PK sir Target with Ankit पे वो फ्री में बैच करा रहे हैं, उसे आप लोग कर लीजिएगा। तो लास्ट में आपको स्टैटिक में क्या करना है, तो स्टैटिक में आज दो संगठन याद करनी है, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक। आईएमएफ का स्थापना 1944 में, इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी, और वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1944 में, इसका भी मुख्यालय वाशिंगटन डीसी। तो इन दोनों को आपको याद करना है। और आईएमएफ के जो अध्यक्ष हैं वो क्रिस्टीना जॉर्जीवा है। तो ये था हमारा आज का Target, तो यही आपको आज पूरा करना है। तो ये आपको बहुत ज़्यादा दिख रहा है, लेकिन ये कुछ भी नहीं है। हिंदी में आप एक घंटे के अंदर में सब कुछ कंप्लीट कर लेंगे, कैलकुलेशन बीस मिनट करेंगे। फिर उसके बाद जो है वो जीके जीएस है और मैथ रीजनिंग है। मतलब आप पाँच सात घंटे अगर देंगे तो ये सारा चीज़ कंप्लीट हो जाएगा एकदम आराम से। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि अभी टाइम क्या हो रहा है। तो अभी चार बत्तीस हो रहा है और मैं उठा हूँ चार बजे का, तो अभी चार बत्तीस हो रहा है।